संस्कृत E.P.G. पाठ्षशालायां भवतां सरवेशां स्वागतां ममनाम रमेश कुमार पांडेयाह अहम श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्या पीठस्य कुलपति है अस्मी अध्य अस्मिन पाठे वयम धन्या लोकस्य आधितह पंचमीन कारिकाम यावत व्याख्यानम कुरमह तत्र पाठ्ध्यांश तत्र रूपेण आदव मंगलाचरण पुरह काभ्यस्यात्मा ध्वनिरिती प्रतिज्या वाक्यम विद्धेते संप्रति प्रस्तावना प्रस्तुयते काभ्यस्यास्त्र परंपरायां युग प्रवर्तकह आचारियाः आनंदवर्धना चारियाः अनेन प्रणीतह धन्या लोकह काभ्यस्या परंपरायां मध्यमनी सुमेरुह इव विद्धेते आनंद वर्धनस्य काल लिर्धारण विशय नकस्चित बिवादो यतोही कल्हणस्य राजत रंगिन्याम काश्मीर नरेशस्य अवंति बर्मणः सामराज्य अस्यस्तिति प्रतिष्ठिता वर्तते मुक्ता कण शिवस्वामी कविरानंद वर्धनह प्रथाम रतनाकरस्चागात सामराज्य वंति वर्मणह अवंति वर्मणह समयाह विश्ट वर्षस्य नवं सताब्धी वर्तते नवम्यां ख्रीष्ट शत्यां उत्तरार्धे अस्य स्थितिही बिद्वद्भी स्वीकृता। राजशेखरेन काभी मीमांसायां आनंद वर्धनस्य उल्लेखाह अकारी। देवो यस्य महेंद्रपाल निप्रतिही शिश्यो रगुग्रामनीहीं। बालभारतस्य अनेन कथनेन राजशेखरो महेंद्रपालस्य उपाध्याया आसीति प्रतियते। कन्यवज शासकस्य महेंद्रपालस्य शिलालेखाह सप्ताधिक नममशतकस्य वर्तते। धन्या लोकस्य उल्लेखा सरवई रेव पस्चाद वर्त भी आचार्येह क्रियते अतह तस्य महत्वं स्वतह सिद्धमस्ति धन्या लोकीती ग्रंथनाम स्वयं सब्प्रतिपाध्यं सूचयती इतह प्राक रस अलंकार गुण रीती मारगादी काब्य तत्वनाम विवेचनम काब्य शास्त्र ग्रंथे प्रचलदासीत आनंद वर्धनेन तत्र नूतन तत्वं धनिरिती समुन मेलितं रस अलंकार धनिकारेण धनेहे यथा यथम संबंध अपी अबधारिताह वाच्य प्रतियमानयोह काब्यात्मत्वं अपी तेन प्रत्यपादी इधानि मंगलाचरणं वसुतह मूलक ग्रंथे मंगलाचरणं नास्ति किन्तु बृत्तिभागे आदव मंगलाचरणं प्राप्यते तत्य स्वेच्छा केशरिणह स्वच्छ स्वच्छाया यासि तेंदवह त्रायंतामवो मधुरिपोहो प्रपनार्ति चिदो नखाहा आचारी आनंदवर्धनह स्ष्टाचार परंपराम अनुचरन आश्रवादात्मकं मंगलं व्याख्याता स्रोत्रीणं क्षेमाय निबधनाद स्वेच्छा केशरिणह निजेच्छया स्वसमीहया नहीं परवशात परशापादि वशात केशरिणह सिम्हस्य धृत निरसिंह रूपस्य मधुरिपोहो मधुनाम दैत्यारेहे विश्णोहो स्वच्छ स्वच्छाया यासि तेंदवह स्वच्छया निर्मलया स्वच्छा आयया स्वक्कांतिया आयासितह, क्लेशितह, खिन्नह, अतिएव कांतिहीनह कृतह, इंदुहु, चंद्रमा, ते ताद्रिशाह, प्रपन्नार्तिछिदह, प्रपन्नानां, शर्णागतानां, प्रहलादप्रवृतिनां, दुसहां, पीडां, छिंदंति, बिनाशियंति ते वक्षमान ग्रंथ पाठकान त्रायंताम रक्षन्तु अस्य धुन्यालोक ग्रंथस्य अध्यायने समस्त बिग्न अपसारणादिना साहायं कुरुबंतु इत्यर्थाहा अत्र टिपणी दियते अत्र दिढ़तया धुनिकाब्य समर्थकाह आचारियाहा शलेशमयं पद्यं कथ मन्ने पूर्व प्रतिपाधिते काभ्य आहलादक तत्वेन शलेशेन एव ब्यंग्य भंग्या स्वा निरसिंहत्वं नूतन ध्वनी तत्वोन मीलने शक्ति मत्वं ब्यंजयती बहु विरोधे कृतेपी पशुसु सिंहस्य एव ध्वनेहे महत्वं अध्यापी वरिवर्ती अनुबंध दिशा वक्षमाण प्रतिपाध्य विशयस्य ध्वनेहे अवश्य निरूपणियताम प्रतमया कारिकया आचारियह प्रस्तवती काब्यस्यात्मा ध्वनिर्ति बुधाईर यहस्मामनात पूर्भः तस्याभावं जगतुरपरे भाक्तमाहुस्तमन्ने केचिद्वाचाम स्थितम विशय तत्वमूचुस्तदीयम तेनब्भुमह सहर्दय मनह प्रीतय तत्स्वरूपम काब्यस्यात्मा ध्वनिही वसुतहा काब्यस्य सार रूपहा काब्ययावान व्यंजक शब्दार्थ रूपु धन्याख्या अन्शः तावान एव तत्र सर्वश्रेष्ठ इति तात्परियम आत्मा यतनो धृतिही बुधिही सभावहा ब्रह्म वर्ष्म च इति अमरकोश आत्मा शब्दोत्र सभाव वाचकाह सहर्दयाईर धने रेव काभ्य रूपेन स्वी कृतत्वात तत इतरस्यच चित्रत्वेन वहिस्कृतत्वात बुधाई ही काभ्य मर्मग्याई ही सहर्दयाई ही समामनात पूर्बहा परंपरातः निरूपितः अपरे बुधाः तस्यध्वनेहे अभावं असत्ताम जगदुहू उचुहू कवचिदस्यध्वनेहे चरचापिना कृता इत्याशयः अन्नी बुधाह भाग्तम लक्षणया इमम लक्षणा संबध्धम इतितातपरियम अथवा भक्तिहे भाग्तम स्वार्थे अनप्रत्यह लक्षणा वृत्तिह इत्यरताह आहुहू प्रतिपादियंति केचित बुधाहाच तदियं धनिसंबद्धं तत्वं वैशिष्ट्यं वाचां वाणीनां अविशय स्थितं अ निर्वचनीयं इत्यरथाह उचुहु कथे यंति तेन हेतुना सहरदय मनह प्रीतय येशाम काब्यानु शीलना भ्यास वशात विशदी भूते मनो मुकुरे वर्णनीय तन्मई भवन योग्यता ते सहरदय संबद भाजहा सहरदयाहा भावकाहा काब्यानु रागिनाम मनसह तोशाय तत्स्वरूपम तस्यध्वनेह स्वरूपम संसिध्धम सभावम ब्रूमहा निरूपयामहा एक वचनम्न कुर्वीत गुरवात्मनी चेश्वरे इती वचनात परंपराश्वी कारियात बहुवचनप प्रयोगम केचन कुर्वते अत्र काब्यस्यात्मा ध्वनिर्ति बुधैया समामनात पूरबहा अत्र बृत्तव बुधैही काब्यतत्व विद्वीही काब्यस्यात्मा ध्वनिर्ति संगिताहा किन्तु एवं संकेतहा कृतहा समुपलब्ध काभ्यशास्त्र ग्रन्थेशु धन्या लोकात प्राग स्पष्टतेया धनिही काभ्यस्यात्मा इती कतनम्न प्राप्यते अत्रईव त्रियोधस्याम कारिकायाम धनिस्तर्ूप प्रतिपादने सूरिभिः कतितहा इत्यस्य वृत्तो प्रतमें ही विद्वांसो वैयाकरणां व्याकरण मूलत्वाद स्र्विध्यानाम तेन श्रूयमाणेशु पदेशु धनिर्तिव व्यवहरानती तथा इव अन्याई ही तन मतानुसारि भी सूरि भी काब्य तत्वार्थ दर्श भी वाच्य वाच्य के सम्मिश्रह शब्दात्मा काब्यमिती व्यपदेश्यो ब्यंजकत्व साम्यात धुनिही इत्युकताः पर्थमायाम कारिकायाम व्रित्तव काब्यात्म तत्व विद्विही त्रेयो दश्यांच वईया करणई ही अत्र उभयत्र कथने न साम्यम द्रिश्यते मूल कारिकायाम बुधै ही पर्थमायाम सूरि भी ही च इती त्रेयो दश्याम कथने साम्यम अस्ति सूर्य शब्द प्रयोग हा कवी नां कृते अपी अथवा कृतवात द्वारे बंशेस्मिन पूर्व सूर्वी हीती श्लोके कालिदासेने कृतः पंचम्याम कारिकायाम प्रतियमानार्थ स्फुटी करने वालमी के एव आदि काभ्य प्रसंग हा समुपस्था पिता काभ्यस्यात्म सैवार्थ स्थथा चादिक वेह पुरा क्रौंचद द्वियोग उत्था हा शोकह श्लोकत्तो मागता हा मा निशाद इत्याद श्लोके वाच्य रूपहा काभ्यात्मा नास्ति अत्र प्रतियमान रूपहा काभ्यात्मा अस्ति अत्र स्थाई भावाहा शोको रशस्य करुणहां वाच्य रूपह काभ्यात्मा प्रकारई ही उपमादिभी ही बहुधा व्याकृतहा आनंद वर्धनों बालमी की व्यासयोह अभिप्रायम स्विकृत्य स्वाग्रंथम क्रथनाति बालमी की व्यासय मुख्यास्य जे प्रख्याताह कवीश्वराहा तद अभिप्राय वाहियोय नासमाभिर दर्शितो नयाह आनंदवर्धनात प्राक काब्यतत्व विद्शू भामह एकस्याम कारिकायाम अपोह वाद खंडने ध्वनेहे संकेतम विदधाती यदि गऊरित्यम शब्दह कृतार्थोन्य निराकृतव जनको गविगो बुद्धेर मृज्यताम अपरो ध्व निहीं व्यंगेन रहिता रूढव सहितातु प्रियोजने इति ध्वनिसिद्धांत समर्थकस्य मम्मटस्य कथनम गौरयम इत्यादव जाध्यमांध्य प्रतीतिही व्यंजनया एवभवति प्रतीयते यत अनया कारिकया अपी प्रेरितह आनंदवर्धनह वर्तते एते न प काभ्यतत्व विद्विही इति कथनम अन्वर्थी भवति वय्याकरणाह प्रतमे विद्वांसह नात्रकस्यचित भिमतिही किन्तु ते स्फोटवादिनह स्फोटात अभिधार्थ येव अभीतो भवति अत्र काभ्यशास्त्रे उपसरजनी कृतयोहो शब्दार्थयोहो व दिंग्यार्थ बोधको ध्वनिही भवति वय्याकरणानाम मते ध्वनिही शब्दहा प्रतीत स्फदार्थकाः ध्वनिही इति ते शाम मतम अभाववादमतानी तस्य अभावं जगतु हु अपरे अन्ये ध्वनेहें अभावं उचुःू तेशाम मते शब्द आर्थव काब्य शरीरम, शरीरम ताव दिष्टार्थ ब्यवच्छिन्ना पदावली ती दंडी ए तेशाम मते शब्द गतास चारुत्तो हेतवाह अनुप्रास यमक शलेशादियाह अर्थगताह चे उपमा रूपक उत्प्रेक्षादेयाह वर्ण संगटना धर्माह माधुर यौज प्रसादादयह तेपी काब्यशु प्रतियंते तदनतिरिक्त वृत्तयह अपी याकैश्चित उपनागरिकाद्याह प्रकाशिताह तापी सुयंते रीतयस्च वैदर्भी गौणी त्यादयह तत व्यतिरिक्ताह कोयं धुनिर नामा अन्ने ब्रूयुह नास्तिवत धुनि पूर्वाचारियही काब्यस्च लोकोत्तराह लादकं किमापी तत्तम धुनिरितिन प्रतिपादितं प्रसिद्ध प्रस्थान व्यतिरेकिणा काब्य प्रकारस्य काब्यत्तो हाने हैं सहर्दय ख्रदयाह लादी शब्दार्थ मयत्तमेव काब्यलक्षणं नचोकतप्रस्थानाति रेकिणों मारगस्य तत्संभवत्य नचे तत्समयानतह पातिनह सहर्दयान कांश्चित परिक प्रवर्तितह अपी सकल विद्धन मनो ग्राहिताम नावलंबते, तात्परियम इदम्यत लोको तराह लादकस्य नूतनम नाम धनी इतिकृत्वा स्वा समर्थकान कांश्चन स्वानुकूलान विधाय धनी काभ्य प्रचारह क्रियते तथा अपी सर्वे विद्धन्सह ना पुनह अपरे तस्य अभावं अन्यथा कते युहो ना संभवत्येव धनिही अपूर्वा कश्चित पूर्व प्रसिद्धेभ्यो गुणालंकारादिभ्यो बिलक्षणा कश्चित काभ्य प्रकारो न संभव्वेत यतोही पूर्व प्रतिपादित चारुत्व भावनाहे त्वस्य नातिक क्रमणम कुरवाणह धनिही तेशु एव गुणालंकारादिशु अंतरभूतो भविश्यति अथवा पूर्वप्रतिपादितेशु कस्यचित नूतन नामकरणम किम नूतनत्तुम भविश्यति अथवा अनंत भणितिप्रकार कारणात भामहादी काभ्य लक्षनकारई ही विवेचितं कंचित काभ्य प्रकारांशं उपस्थाप्य ध्वनिही ध्वनिही इति निगदंत हा सहर्दयत्वस्य मिध्याम भावनाम समारोप्य हरशाव अलेशत हा अर्ध निमीलित लोचनाहा ते रित्यंति अत्र किमप्य विशेष कारणम नामोद भटादिवी भहवह अलंकारप्रकाराः प्रकाशिताह किंतु तेशाम एशास्थिती नकापी शुता इदम्नकिमपि वस्तु यस्य विश्लेष्णम भवेणनामा एकेन ध्वनिविरोधिन अस्मिन विशय पध्यमिधं व्यरची यस्मिन नस्तिन वस्तु किंचन मनह प्रहलादिसालंकृतर विद्पन्नै रचितम चन्नैव वचनेईर वक्रोक्ति शून्यम चेयत काव्यम तद्धनिना समन्वितिमिति प्रीत्या प्रसंशंग जडो नो विद्मो भिदधातिकिम सुमतिना प्रिष्टह स्वरूपम धने अस्मिन पद्ये वक्रोक्ति शून लोका तिक्रांत गोचरम मन्यते ति श्योक्तिम्ताम लंकारते आता सैशा सर्वैव वक्रोक्ति रने आर्थो विभाब्यते यतनो स्याम कविना कार्या को लंकारोने आविना वक्रोक्ति जीवित कारह कुंतको धन्या लोक कारस्य पस्चाद्वर्त ती विद्यते अतहा तस उल्येखो धुन्यालों के नकलपनी आहा। भाग्तमाहुस तमन्ने अत्र संदर्वे बृत्तिकारह कते यती धुनि नामना काभ्यशास्त्र भी नकस्चित प्रकारह प्रकाशिताहा। तथा पी प्रयोजन वत्याम लक्षणायां धुनिमारगो किंचित स्प्रिष्टों पी वक्ति यत प्रयोजन वती लक्षणा ब्यांगे न सहिता भवति एवं लक्षणायां ब्यांगे स्थितिम अनुभूय धुनियालों के वृत्तव धुनिमारगो मना कि स्प्रिष्टों पी नलक्षिताह इत्युक्तम। केचन शालीनाह लज्या शीलाह अप्रगल्भात मानह धनेहे तत्वम गिराम अगोचरम सहर्दय हृदय समवेध्यम एव कतित वन्तह अर्थात धनितत्व प्रतिपादनम नसंभाव्यते अतह प्राक्तन काव्य लक्षण विधाईनाम अनुन मेलित पूरुबं अथच रामायन महाभारत प्रभृति लक्षक ग्रंथेशु लक् अत्र धनेहे काब्यात्मता संबंधाह धनेहे स्वरूपम विशेह सहर्दयाह अधिकारिणह सहर्दय मनह प्रीतिष्य प्रयोजनम एवं अनुबंध चतुष्टियस्य अन्वितिही भवति धन्यालोक प्रतमद्योते दुतिया कारिकातह द्वाद्रशीम कारिकाम यावत ध अधनिश्वरूप प्रतिपादनस्य भूमिका विद्यते प्रथममतावत काब्यात्म रूपेण व्यवस्थितोव भेदोव प्रतिपादियती योर्थाह सहर्दय शलाग्याह काब्यात्मेति व्यवस्थिताह वाच्य प्रतिय मान आख्यों तस्य भेदावुवस्मृतव काब्यस्य ही ललितो चित सन्निवेश चारुणहा शरीरस्य एव आत्मा सारु रूपते आस्थितहा सहर्दय शलाज्यहा यहा अरथहा तस्य वाच्यहा प्रतिय मानस्य इति दोवेदव ललितह उडा लंकारह उपस्कृतह उचितो रसान कूलस्य यह सन्निवेश शब्दार्थ विरचनम तेन यत चारु मनोरमम तस्य एवं भूतस्य काब्यस्य शरीरस्य आत्मा एव शरीरे जथा आत्मा जीवनम तथा इत्यर थहा सारु रूपतया तात्विक रूपेण इस्तितह सहर्दय सलाग्यो नतू पामर मात्र प्रशंशितो जोवर थहा काब्यार थहा तस्य एको वाच्य रूपह अपरस्य प्रतियमान हा व्यंग रूपह इति दोव भेदव भवत हा वाच्य प्रसिद्धो यह प्रकारई रूपमा दिभी भहुधा व्याक्रता सोन्य ही काब्य लक्ष्म विधाई भी अतो नेह प्रतन्यते वाच्य प्रतियमान योहो वाच्य भागह सहास्ति यह उपमा रूपकादी अलंकार रूपेण प्रसिद्धा हा सह अन्य ही भामाह दन्डि बामनाधि भी बवुधा व्याक्रताह, वित्उपाधिताह, अतह सवाच्यह अर्थाह इह धन्यालोक ग्रण्थे न प्रतन्यते, सविस््तरं न न निरूप्यते, केवलम अनूद्यते, पुनहा यथा योगम, केवलम आवश्यकता नुसारेण, आच्य अलंकाराधीनां उपयोग हक्रियते, यतेने आचार्य आनंद वर्धनह न अलंकाराणां न च अलंकार वादिनां विरोधी, अपितु पिष्ट पेशनं विहाय, यथा यथाम अलंकाराणां उपयोगं कुरवन काभ्यस्य प्रकार विशेशम धुनिंप यत्तत प्रसिद्धाव यवातिरिक्तं विभाति लावण्यमिवांगनासु प्रतियमानं पुनरन्यदेव वस्त्वस्ति वानिशु महाकवीनां। यत्तत सहर्दय सुप्रसिद्धं प्रसिद्धेभ्या अलंकृतेभ्या प्रतीतेभ्याव अवयवेभ्या व्यतिरिक्तत्वेन प्रकाशते लावण्यमिव अंगनासु यथा अंगनासु लावण्यम प्रतंग निर्वण्यमानं निखिल अवयव व्यतिरेकी किमपि अन्यदे सहर्दय लोचनाम्रतं तत्वांतरं तद्वदेव सोर्थः महाकवीनाम बालमीकी व्यास कालिदासादीनाम वानिशु कविवाक्षु काभ्यरूपासु प्रतीयमानं पुनर्वाच्यात प्रिथक अन्यदेव वस्तु अर्थ रूपं यत सहर्दय अनुभूतं प्रसिद्ध वस्तु तदंगनासु रम्यांग वतीशु स्तिरिशु प्रसिद्धावयव अतिरिक्तम मुखनासिका कपोला दिभ्या अवयवे ब्या अतिरिक्तम भिन्नम अनुभूयवानम लावन्यम संदरियम एव बिभाति सोभते सही अर्थाह वाच्य सामर्थ्याक्षिप्तम वस्तुमात्रम अलंकार रसादयह च इती अनेक प्रफेद भिन्नो दर्श इस्यते सर्वेशु चतेशु प्रकारेशु तस्य वाच्याद अन्यत्वं तथाही आध्यस्तावत प्रफेदो वाच्याद दूरं विभेदवान सही कदाचित वाच्चे विधिरूपे प्रतिशेद रूपह यथा भमधम्मिय विस्सत्थो ससुनुगो मारियो देन गोलाणै कच्छ कुडंग वासिना दरिय सीहेन भ्रमधार्मिक विश्रब्धा ससुनकोध्य मारितस्तेन गोदानदी कच्छ कुण्ज वासिना दृप्त सि अथ गोदावरी तीरस्थम लता कुंजम स्वाभिसारस्थरी कुंजम प्रति कुसुम चैनार्थम गच्छन्तम कंचित धार्मिकम बिग्नम मन्वाना चतुरा अपि सुन्दरी मुगधेन तम गमनान निशेद्धुम व्यंजनेया ब्रूते भोधार्मिक निश्चिंतम इतह अग्रे गच्छ यतह अध्य सकुकुरो यहां त्वाम प्रतिदिनम् भीशियती सगोदावरी तीरलता वृते कुंजे कृत निवासेन अध्यापि तत्र स्थितेन कृध्ध सिंहेन अकृत भायेन सिंहेन मारितह खतह तत्र गतह तस्य एव मुखे पतिश्यतिती अत परावर्तस्व मा अग्रे गंतुम मुधा साहसं कुरू अत्र वाक्यार्थो बिधरूपह किन्तु प्रतियमानार्थो प्रतिशेद रूपह क्वचित वाच्चे प्रतिशेद रूपे प्रतियमानार्थो बिधरूपो भवती यथा अत्त एथ निमज्य एथ अहम दियस अय पलो येही मा पहिय रत्ति अंधय सेज्जाय महा निमज्य ही सी। शश्रू रत्र निमज्यति अत्राहं दिवसकं प्रलोकय मा पतिक रात्यंधक शैयाम आवयोर निर्माक्षी ही। हेरात्यंधक पतिक अत्र अस्याम शैयायाम मम शश्रूहू निमज्यति जरा जीर्णत्वात शैयायाम पतित्वात निश्चेतनईव शेते इत्यरथाहं। अत्र चाहं स्वयं शैये एतत्वं दिवसकं यावत दिवसोस्ति तावत काल परियंतं सम्यक प्रलोकय पश्य परिचिनुही आवयोर शैयायाम मा निर्माक्षी ही। मा पतह अथवा दिवसकं कुतिस्तं दिवसं कुतिस्ते इती कप प्रत्यह प्रलोकय प्रतिपालय यथा कथंचिद अतिवाहय अत्र प्रतिशेध मये वाच्य अपी पथिकं प्रति आरोपितेन रात्रंधक इती विशेषणेन वक्त्रिबोधव्य वैशिष्यात बिधिही प्राधानेन विज्यते अस्यतात्परियं महिम भट्टह एवं प्रस्तवति अत्र निशान्धता ध्यारोपेन स्वशयनस्पर्ष निशेध मुखेन स्वश्रूशयासनिवेश देशं दर्शयंती रात्रव अत्र मदिय एव शैनिये त्वया निर्भृतं उपस्थातव्य तैही तैही आकारेही प्रतिशेध मुखेन स्वाभिप्रेतम अर्थम अस्मय निवेदयते एवं अत्र प्रतिशेध रूपे वाच्यार्थे प्रतियमानः अर्था विदरूपो वरिवर्ति क्वचित वाच्चे बिदुरूपे अनुभय रूपो जथा वच्च मह विय एक्केई होंत इडिसा सरोई अब्बाई मा तुझ्ज वी तीय विना दक्षिनह अस्य जा अंतु ब्रज ममैवै कस्या भवंतु निहिश्वास रोधितब्यानी मा तवापी तयाविना दाक्षिन् जनिशत अत्र कयाचित खंडितया आभ्यंतर प्रज्वलितेर्षा कोपया सावहित्थम सोलूंठनम सप्रणयोँ चित्यम अन्या सक्त हृदयो दक्षिन नायको भर्थ्यते हे कितव ब्रज गच्च स्वप्रेयसी पार्षम एकस्याह ममैव निहश्वास रोधितब्यानी त विरह विहितानी भवन्तु अत्र सर्वथा शठत्वं मै केवलं मै कृतकं प्रणयं प्रदर्षयसी वस्तुतस्तु तस्यामेव गाढ़ं अनुरक्त हैती भर्थ्चनम व्यज्यते तच्च विधिरूपे वाच्चे न निशेध रूपम नवा अन्य विधिरूपम अत्र प अनुभय रूपोभति प्रतियमानार्थो यथा देयाकसिय विवत्तसु मुहससी जोणां विलुत्त तम निवहे अहिसारियानम् विग्धम करोसी अन्नानम् विह आशे प्रार्थये तावत प्रसीद निवर्तस्व मुखशसी जोचना बिलुप्त तमो निवहे अभिशारी काणां विक्नम करोश्च्यन्या साम पिहताशे हे मुखशसी जोचना बिलुप्त तमो निवहे मुखचंद्र चंद्रिका अपसारिता अंधकार पुंजे त्वाम प्रार्थाये प्रसीद निवर्तस्व व्यवसितं गमनं अग्रे मा कार्शिही हे हताशे एतन नर्म वचनं आत्म प्रतिविज्या ज्यापनार्थं अन्यासामपी अभिसारिकाणां रमनार्थं संकेतं गच्छंतीनां बिगनं करोशी। त्वन्मुख चंद्रिका प्रकाश कारणात अपिशब्द ग्रहनात तवतु विग्र रूपह स्वामुख प्रकाश एव विद्यते अति एव हताशा तमसी प्रियकृतं चाटु एव अत्र व्यज्यते। प्रतिय मानार्था क्वचत वाच्यात बिभिन्न विशयत्वेन विवस्था पिता। यथा कस्वाण होई रोषो दठन प्याये सब्णम अहरं सभमर पौमग्घाईणी वारिवामे सहसु एहिणं। कस्यनभवती रोषो दृष्ट्वा प्रियायाह सब्णम अधरं सब्ढमर पद्मघाईणी वारित्यवामे सहस्वेधानीं। पूर्वै ही चदूरुवी ही ऊधारण ही वाच्य विंगोहो स्वरुब भेदा भेदः प्रत्यम्पाद। अस्मिन उधारणे विशै भेदा दपी तयोहो भेदा प्रतिपाद्यते विशैह बोधव्यो जनहा यह वक्त्रा इस्थनियतह क्रियते एकेन कथनेन कुलटा नाईका स्वकियम रक्षणम अनुभवती पति ही परपुरुशेन नहीं अपितु प्रियायाह सब्रनाधर कारणम भ्रमरम मनुते कस्यास्चित बिदकधायाह कुलटा सक्ष्याह उक्तिरियम सा कुलटाम बदती तथाच एवं प्रदर्शियती यत्सान जानाती अत अस्याह कुलटायाह पतिही अपि तस्याह कतनम स्रणोती किन्तु विशेशतह तस्याह पतिम एव श्रावयती गातार्थाह प्रियायाह स्वप्रियतमायाह सब्रणम ख्षतभाजम अधरम रिष्टवा कस्य पुन्चो रोषो नभवती सब्रमरं तत पदमं तत आग्रातुम शीलं यस्याह तत संबुद्धव सब भ्रमर, पदमा, घाईनी, तथा वाछरीते, वारणायां भामा प्रतिकूलाचर्ण, शीला, तत्संबुद्धव, इदानीं सहस्व, भामा चरणस्य, फलम, भोंध्व, प्रतमो ध्योत्स्य, पंचम्यां,कारिकायां, कहा अर्था अर्था, काभ्यस्य, आत्मा इति प्रत टाछा चादी कवे पुरा कौंच दुन्द विउग उत्था हा ₹शोक अ हाशयू कत्तों मागता हा सईवं अर्था प्रतियमानं पुनर्यद्य vessel वस्त इत्यादिनन प्रति पादिता हा ₹ प्रतियमानंह अरथा कब्डयस्य आत्मा तथा चादि कवे है विश्वस्य प्रथम कवे है महरशे है बालमी के है पुरा क्रौंचयोहो यद्वंद्वम मिथुनम तस्यो वियोगहा व्याधेन एक तरस्य वधे कृते जायमानों विरहहा तस्मात उत्थितह उत्पन्नह शोकहा सैव स्लोकत्वं प्रथमहा काभ्योत भेद रूपहा प्रादर भूत विविद वाच्य वाचक रचना प्रपंच चारुणहा काभ्यस्य सैव अरथहा सारभूतहा तथा चादि कव पालमीके हे निहता व्याधेन व्यापादिता या सहचरी तस्याहा विरहहन कातरो यहा कौंच हा तस्य यहां उच्चैही आरावहा तसमा जनितहा तम आकर्णे जनितहा उद्भूतहा जागरितहा शोकहा चित्य वृत्य विशेश येवा श्लोकतेया परिणतो निश्रितहा परिवसन इत्यरथहा शच रामायने प्रसिद्धा श्लोकहा मा निशादप प्रतिष्ठाम तमगमह शास्वती समाह यत्क्रोंच मिधुनादेकं अवधी काम वोहितं करुणस्य स्थाई भावा शोकहा ससोकह येव श्लोके अत्र आस्वाद्यमानहा करुणहा रस इती उच्यते करुणामयो जनहा संबेदन शीलो भवती सर्बान प्रती स स्नेहं करोती पसु पक्षिणाह प्रती तस्मिन स्नेह भावो भवती भवह वूती एको रसाह करुणयेव इत्यादिना करुणस्य रसस्य महत्त्वं स्वी करोती इदानिं विशै संग्रह प्रस्तुयते एवं रूपेण आचारी आनंद वर्धना धन्या लोकस्य प्रतमों ऐदिताह पंच मीन कारीकाम्यावत प्रतंगतावत धनेहे काव्यातमत्वं प्रदर्शितं अनंतरंचे जहा धनीं प्रतियमान आर्थहा तस्यतावत वाच्यात कथं भेदता प्रतियमानार्था कथम वाच्यार्था भिन्ना भवती एवं तेन प्रतिपादितम पस्तुतह वाच्यार्था कदाचत बिधिरूपा भवती तत्रापी धनही निशेदुरूपा भवती एवं चे यत्र वाच्यार्था निशेदुरूपा भोवती तत्रापी व्यंग्यार्था धनुरूपा अर्था बिधुरूपा भोवती एवं पतिपादितं। तेना अस्मिन प्रसंगे आनंद वर्धना चारियन महर्षे हे बाल्मी के हे आदी काभ्यमपी उपस्थापितं। प्रतियमानार्थ मध्ये रसभाव रूपस्य एव एतस्य प्राधान्यम बस्त्वलंकार रूपयोह सर्वथा रसाजी रूपम प्रत्यव परियवसानम इती। तेशु भेदेशु प्रधानत्वात रसभाव रूपस्य एव प्रतियमानस्य काभ्यात्मत्वम उपलक्षितं। यथा अस्याह कारिकायाह वृत्तव प्रतियमानस्य च अन्यभेद दर्शने अपी रसभाव मुखेन एव उपलक्षणं प्राधान्यात। आत्मत्वम्तु बस्त्वलंकार रूपयोह अपी प्रतियमानयोह सुष्थितं एव तयोह अपी वाचात उत्त्रिक्ष्ट सुरूपत्वात् येवं प्रकारेण तेन वाचात प्रतियमानार्थस्य वैशिष्च्यं प्रतिपाधितं। धन्यवादहा। झाल झाल